देश व प्रदेश की बात करें तो तीसरे चरण का जो लॉकडाउन है उसमें अब केवल छः दिन बाकी हैं। इस बीच सरकार ने अर्थव्यवस्था को पटरी पे लाना शुरू कर दिया है। हिमाचल प्रदेश की बात की जाए तो कुछ ज़िलों में टैक्सी सेवा जो विद इन ज़िला है वो शुरू कर दी गई है। ऊना ज़िले में टैक्सी के साथ साथ ऑटो चलाने को भी मंजूरी दी गई है। सात घंटे की बात की जाए लॉकडाउन में जो छूट है उसका कारण सरकार की ओर से ये बताया जा रहा था कि ग्रामीण इलाकों के लोग जो शहर में ख़रीदारी करने आते हैं, ज़रूरी सामान लेने आते हैं, उनको काफ़ी मुश्किल हो रही थी। लेकिन सात घंटे की छूट का मतलब ये नहीं है कि हम सब लोग जो हैं बाज़ारों में चले जाएं, अनावश्यक रूप से चले जाएं और लॉकडाउन के जो नियम हैं उसका पालन ना करें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन ना करें, एक दूसरे से हाथ मिलाएं, गले मिलें, ये जो सारी बातें हैं ये हमको छोड़नी पड़ेगी। सरकार जो है, चाहे वो केंद्र सरकार हो या फिर राज्य सरकार, उसने बहुत स्पष्ट कर दिया है कि हमें कोरोना जो है उसके साथ जीना सीखना होगा। इसलिए आवश्यक है कि हम सब लोग हम सब लोग जो हैं इस महामारी के दुष्प्रभाव को समझें और जितने भी नियम हैं, चाहे वो सोशल डिस्टेंसिंग का नियम हो या फिर जो है कम खरीदारी करने का नियम हो, बाज़ार में अनावश्यक रूप से ना जाने का नियम हो या फिर एक दूसरे की सहायता करने की बात हो, इन सारे बातों को अपनाएं और अपने जीवन में उतार लें जब तक कोरोना का कोई वैक्सीन सामने नहीं आता है। इस बीच सरकार जो है बाहरी राज्यों में जो लोग फंसे हुए हैं, लगभग पचास हज़ार बावन हज़ार लोग हैं जो प्रदेश में आना चाहते हैं, उनको लाने की तैयारी कर रही है। स्पेशल ट्रेन चलाई जा रही है। श्रमिक जो हिमाचल प्रदेश में लगभग साठ हज़ार श्रमिक अपने अपने राज्य में जाना चाहते हैं, उन्हें भी भेजने की तैयारी हो चुकी है। तीस हज़ार श्रमिक पहले ही हिमाचल प्रदेश छोड़कर जा चुके हैं। हिमाचल प्रदेश की बात की जाए तो टूरिस्ट जो है वो राज्य है, टूरिज़्म जो पर सारी हमारी अर्थव्यवस्था निर्भर करती है। ऐसे में होटल क्या खुलेंगे कि नहीं खुलेंगे, इस बारे में अभी फ़िलहाल कुछ भी कहना बहुत मुश्किल है। लेकिन हम अगर तमिलनाडु की बात करें या कर्नाटका की बात करें तो कहीं ना कहीं बस सेवाएं भी वहाँ शुरू की गई हैं। हिमाचल प्रदेश के अभी भी कुछ ज़िले ग्रीन जोन में आते हैं। लोगों को दफ्तर पहुंचने में काफ़ी कठिनाई हो रही है। ऐसे में ग्रीन जोन में बसों को चलाने पर विचार सरकार जो है वो कर सकती है, लेकिन फ़िलहाल सरकार ने इस संबंध में कोई फैसला नहीं लिया है। टैक्सी विद इन अगर हम डिस्ट्रिक्ट की बात करें, ए, एक, एक ही ज़िले में चलाने की बात करें तो यदि आपके पास पास है, अपने घर आप जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं और ऐसे में टैक्सी सेवा का इस्तेमाल भी किया जा सकता है।
हम सबको ये बात बिल्कुल गांठ बांध लेनी चाहिए कि हमको कोरोना के साथ जीना सीखना पड़ेगा, यानी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना पड़ेगा, अनावश्यक रूप से बाजारों में नहीं घूमना पड़ेगा और जहां तक हो सकेगी एक दूसरे की सहायता करनी पड़ेगी। कैमरामैन राकेश कुमार के साथ नंदिनी मित्तल, DD News, शिमला।